नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल विमल्वानी पर आज हम चर्चा करेंगे कि अध्यात्मिक्ता के लिए सही उम्र क्या होनी चाहिए What should be the right age for spirituality? लेकिन इस बात पे चर्चा करने से पहले मैं आप सभी को प्राजीन भारत में ले जाना चाहूंगा वह भारत जो पुरानों का भारत है, जो वेदों का भारत है आप सबसाय जानते भी हों कि वहां उस वक्त में उस काल में मानव जीवन को चार प्रमुक भागों में बाटा गया था जिसे चार आस्रम भी कहते थे यानि पहला ब्रहमचर्य, दूसरा ग्रिहस्त, तीसरा वानप्रस्त और चौथा सन्यास अगर हम इन चारों को पूरे जीवन काल में बाटे तो लगबग 20-25 वर्ष का एक काल होता था, एक आश्रम होता था तो पहला जो था सबसे ब्रहमचर्य, वह सबसे महत्वपुर्ण होता था क्योंकि उसमें बच्चे गुरुकुल की और जाते थे गुरुकुल में लगबग अपने जीवन का पहले 20 साल जो है वो गुरुकुल में बिठाते थे और वहां पर भौतिक सिक्षा के साथ साथ अध्यात्मिक सिक्षा भी गरहन करते थे इसलिए आपने देखा होगत बहुत सारे ऐसे भी महाराजा हुए हैं जो कि बाद में उन्होंने तब भी किया और काफी सफलता पुरुवक जो उन्हें चाहिए था वो सब उन्होंने दिवी देवताओं से प्राप्त भी किया इस काल में बच्चे, साधना और बहुत इक जगत के अस्त्र सस्त्र या उस जवाने में जो भी जरूरते होती थी उसमें इतने निपुन हो जाते थे कि उन्हें आने वाले जो तीन काल होते थे उसमें बहुत जादा मदद मिलती थी अगर आपका ब्रह्मचर्य अच्छा है तो निश्चित तौर पर आपको आपके ग्रिहस्त जीवन में भी काफी सफलता मिलेगी इसके बाद वानप्रस्त में भी ब्रह्मचर्य की वज़ह से लोगों को काफी मदद मिलती थी क्योंकि एक साधना करने की जो आदत है वो बचपन से ही बनी हुई होती थी तो वो आसानी से अगर वो वानप्रस्ट का अर्थ होता है कि जंगल की और वन की और प्रस्थान करना तो वन में जाने के बाद भी वो आसानी से जीए सकते थे क्योंकि पहले जो उन्होंने 20 वर्ष अपने गुजा रहे हैं वो लगबख गुरुकुलों में और वैसी ही जगों पे गुजारे हैं जहां वो राजाओं या महलों का सुक उन्हें नहीं प्राप्त हुआ तो वानप्रस्त में साधना करने के बाद लोग अंतता सन्यास की और बढ़ते थे अब जरा आते हैं आज के दोर में आधनी की उकमे आज क्या हो रहा है आज ऐसा कोई काल नहीं है हमारे जीवन में हम बच्चे पैदा होते हैं फिर पढ़ाई लिखाई करनी है जॉब करनी है साधी करनी है फिर रिटायर्मेंट हो जाएगी फिर कुछ पुझा पुझा करते वे जिवन गुजर जाएगा साधना कहीं नहीं होती खुद को साधने की खुद के अध्यात्मिक चेतना को ऊपर करने की होशिश कहीं नहीं होती आज हमारे पास ऐसे स्कूल्स भी बहुत कम है जो भौतिक के साथ-साथ आध्यात्मिक सिक्षा भी प्रदान करते हो इसलिए ह हमारे बच्चों में वह परिवेस कभी बन नहीं पाता जिससे साधना की जा सके। अब चुकि हमारे बच्चों के पास लगभग हर प्रकार की सुविधा मौझूद है, बस से स्कूल जाते हैं, फिर स्कूल में इसी आदी सारी सुविधाएं जो है वहाँ पर पड़ी हुई है, तो आप ऐसे बच्चों से यह उमीद नहीं कर सकते कि आप उधे उसे एक दिन अचानक ही कह दें कि आल्थी पाल्थी मार कर बैट जाओ यार एक गंटे, पर यह नहीं हो सकता, क्योंकि वह नहीं बैट पाएगा, क्योंकि वह बच्पन से ही उसे आराम का जीवन मिला है, क्योंकि लोग कहते हैं कि 60 वर्स के बाद जो है अच्छा है यह सब करना, पर जरा सोचिए कि जिस वैक्ती ने कभी बच्पन में क्रिकट ना खेला हो, उसे आप अचानक कहें कि 60 साल के बाद आए और 6 बॉल पर 6 छक्ये मार दे, या बच्पन में जिसने कभी फुटबॉल नहीं खेला हो, उसे आप अचानक से फुटबॉल दे दें खेलने को और कहें कि नहीं भी या हर बात आप गोल करके दिखाओ, या पॉसिबल नहीं है, ठीक उसी प्रकार से एक बच्चे के लिए भी जब वह बड़ा होता है, जैस जैसे उसकी उम्र बीटती जाती है, उसके लिए भी या संभव नहीं है कि वो ध्यान लगा सके, क्योंकि उसने कभी उसकी आदत उसे पड़ी ही नहीं है, वह बहुत मुश्किल हो जाएगा, उसके लिए साधना में बैटना, उसका मन ही नहीं लगेगा, अगर हम बच्पन म किसी को यह आदत डालते हैं, तो वह बहुत आसानी से उसे कैच कर सकता है, वह आदत बन सकती है उसके लिए, क्योंकि बच्पन में हमारा दिमाग बहुत कच्चा होता है, हम जैसा उसे ढालना चाहेंगे, वैसा वह बन जाएगा, लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होते जाते ह हमारा दिमाग वह छमता खो देता है, कि तुरंत ही हम किसी चीज को कैच कर लें, और दिमाग तो छमता खोता ही है, साथ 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 हमारा सरीर भी दिमाग के साथ उस प्रकार से सामन ज़से नहीं बिठा पाता है, जिसकी हमें आवशक्ता होती है, खास दौर पर ध्यान साध करना है अगर इश्वर भक्ती ही करनी है तो इसके लिए जीवन में जितना जल्दी शुरू किया जाए उतना बहतर है उमीद है आप सबको यह वीडियो पसंद आई होगी आगे भी देखते रहें सुनते रहें और हम याद करके चैनल सब्सक्राइब अवस्चे कर लें और पा कर दो